और वो नदी के किनारे पाणी लेने के ले जाता है उधर से राजा दसरत शिकार खेलते वी वण में आ जाते हैं और जैसे ही सरवन कुमार घड़े को पाणी में डुबकोता है तो राजा दसरत सब्द वेदी बान चड़ा देते हैं तो जब राजा दसरत सर्वन कुमार के पास आते हैं तो सर्वन कुमार क्या कहता है वाला एक रागणी के द्वारा गिर्या धर्णी में हुई आखून गात से जारी हेरे के मिल गया तो नेरे तीर मार के कर दिया जलम सिकारी कर दिया जलम सिकारी हेरे लगते तीर कि राधर्णी में हुई आखून गात से जारी हेरे के मिल गया तो नेरे तीर मार के कर दिया जलम सिकारी कर दिया जलम सिकारी कर दिया जलम सिकारी चल्या कर थे प्वालाठी तेने तोड़ दई वालाठी तेने तोड़ दई तेर कच्छी कली मरोडी रे तने प्रया नहीं विचारी कर दिया जुलाठी तेर मार के कर दिया जुलाठी सिकारी कर दिया जुलाठी सिकारी कर दिया जुलाठी तेर मात पिता की छाथी उन्हें तीरत कराने ल्याया प्यास लगी जब रे अंधोन में पाणी लेन खंगाया पाणी ले खडाया के मन थर माल चुराया क्यों खो दिया जाने हमारी के मिल गया तन तीर मार के कर दिया जुलाठी सिकारी कर दिया जुलाठी सिकारी हेरे अंधों को नहीं मती साथी किसके सहर जीवेंगे किसते हो जर जाए खत में वो उसी चीज में पावेंगे उसी चीज में चाहावेंगे पटा जी कर कर के सैसी वेंगे किलकुल होगी ख्वारी के मिन गया तन तीर मार के कर दिया जुलाठी सिकारी कर दिया जुलाठी सिकारी मेरे चनार धन के मारने वाले कितना केहन पुगई ये मात पिता मेरे रे प्यासे है उने जाके पाणी प्लाई जाके पाणी प्लाई मत ना मर बताईये रहे मत ना मर बताईये मातो रोवेगी मेह पारी कोई मिले क्या तने तीर मार के कर दिया जुलमे से पारी कर दिया जुलमे से पारी करे लगते तीर की रह धरनी में कोई अखुन गाप से पारी ये मिले क्या तने तीर मार के कर दिया जुलमे से पारी कर दिया जुलमे से पारी कर दिया जुलमे ओर कर दो ही से राय जुलमे से, पारी